Hello friends, मैं संतोष कुमार digitalkstar में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि हमने 10 मॉड्यूल्स कंप्लीट कर लिया है, ये हमारा ग्यारहवां मॉड्यूल्स है। इस मॉड्यूल्स में हमने दो वीडियोस कंप्लीट किया है। फर्स्ट वीडियोस था टाइप्स ऑफ एड एंड जो सेकेंड वीडियोस था गोल ऑफ एड कैंपेन। इसमें फर्स्ट वीडियोस में हमने ऐड कितने टाइप्स के होते हैं वो बताया है एंड सेकेंड वीडियो में बताया है कि कौन सा टाइप किस गोल के लिए यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि ये दोनों वीडियोज़ आपको अच्छा से समझ में आया होगा एंड कोई डाउट नहीं होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप गूगल ऐड चलाएंगे तो आपको गूगल को पैसे पे करना होगा, तो आप कैसे गूगल एडवर्ड्स अकाउंट में पैसे ऐड करेंगे, तो इसके बारे में डिटेल में समझेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Let the darkness take control.
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ads dot google dot com website पे चले जाएंगे। ads dot google dot com इस पे चले जाएंगे और देखिए यहाँ पे ads dot google dot com पे क्लिक करेंगे। एंड फ्रेंड्स, आई होप कि ये सारे स्टेप्स आप लोग अच्छा से समझ गए हैं एंड आप लोग भी इजी वे में कर लेते हैं। तो गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद friends ads dot google dot com का वो होम पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे वो हमें सारी प्रोसेस करने के लिए देता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए, यहाँ से सर्च कर सकते हैं, यहाँ से रिपोर्ट्स कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे टूल्स एंड सेटिंग, यहाँ से आप कीवर्ड यदि प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके कीवर्ड भी प्लान कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए बिलिंग का ऑप्शन है, ठीक है। तो हम बिलिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बिलिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम ट्रांजैक्शंस पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, उस पर क्लिक करने के बाद देखिए ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। एंड देखिए यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं शो रहा है इधर। यहाँ पे देखिए friends, summary, documents, transaction और payment method लिखा हुआ है। तो हम payment मेथड्स पे क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बोल रहा है ऐड payment मेथड, तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बोल रहा है add payment method, add credit card और डेबिट कार्ड और लिंक पेटीएम वॉलेट। यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड है तो आप इस पर क्लिक कीजिए, नहीं यदि पेटीएम वॉलेट है तो आप पेटीएम वॉलेट पे क्लिक करके आप पैसे ऐड कर सकते हैं। तो मैं क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करता हूँ। क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो भी कार्ड्स है वो कार्ड्स यहाँ पे नंबर टाइप कर दीजिए और यहाँ पे सेव कर दीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कार्ड का नंबर डायल करना है। जो भी आपका कार्ड है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, यहाँ पे आपको नंबर टाइप करना होगा। एंड यहाँ पे इसका एंड डेट डालना है और यहाँ पे आपको सीवीसी नंबर डालना है या सीवीवी नंबर इसको बोला जाता है, तो आपको नंबर यहाँ पे टाइप करना है। एंड फ्रेंड्स देखिए यहाँ कार्ड होल्डर का जो नाम है आप यहाँ पे नाम टाइप कर दीजिए। यहाँ पे आप किस कंट्री से उस कंट्री डाल दीजिए। यहाँ पे आप अपना एड्रेस फिलअप कर दीजिए और इस पर सेव कर दीजिए। फ्रेंड्स जब आप ऐड चलाएंगे तो गूगल को आप मैनुअल पेमेंट करके ऑप्शन सेट किए रहेंगे, तो आप जितना पेमेंट उसको सेट किए रहेंगे पर डे या वन मंथ के जिस बेसिस पे आप सेव करेंगे वो मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि मैनुअल पेमेंट कैसे सेव करते हैं, पर डे कैसे सेव करते हैं, ठीक है। तो वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स उस बेसिस पे गूगल उससे उतने ही पैसे कट करता जाता है। तो फ्रेंड्स आप इसी तरह से ट्राई करिए और देखिए करके होता है या नहीं, हो जाएगा। बहुत इजी मेथड है और जब आपको मैं ऐड चलाना सिखाऊंगा तो आप इसको अच्छा से और सीख पाएंगे। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा से समझ में आया होगा। अगर इस वीडियो में कोई डाउट है या कुछ प्रॉब्लम हो रहा है किसी पॉइंट को निकालने में इसमें से, तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपको लाइव ट्रेनिंग दे के सॉल्व कर दूंगा। तो फ्रेंड्स बने रहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।